Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे a closer look the Ahoms. अभी तक हमने चैप्टर में जो भी देखा, मतलब Tribes के बारे में, Nomads के बारे में, हमने उनकी सोसाइटी को समझा, फिर एक क्लोजर लुक दिया हमने किसी एक स्पेसिफिक ट्राइबल ग्रुप के ऊपर, जो कौन थे? गोंड्स। अब गोंड्स के बाद में अगला जो हमारे पास में केस स्टडी है या फिर अगला जो ट्राइबल ग्रुप है जिसे हम पढ़ने वाले हैं, क्लोजर लुक देने वाले हैं, वो है Ahoms. Ahoms कहां पर है? तो Ahoms कहां पर है इस चीज को थोड़ा सा और मैं क्लियर कर देता हूं आपको मैप पर ही। तो ये रहे Ahoms, ठीक है, नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में, हमारी कंट्री के नॉर्थ ईस्ट में Ahoms. गोंड्स यहां पे थे, यहां है Ahoms. तो अब हम Ahoms के बारे में पढ़ने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर में। आपको Ahoms को समझना है अच्छे से। देखिए, तो the Ahoms migrated to Brahmaputra valley from present day Myanmar in the thirteen century. मतलब जब दिल्ली सल्तनत बनने वाली थी, जब दिल्ली सुल्तान आने वाले थे, ठीक है, जो स्लेव डायनेस्टी इनिशियली स्टैब्लिश होगी, तो उस टाइम पीरियड से क्या होता है, उस टाइम पीरियड में ही ये वाला जो एरिया ये म्यांमार का है, मतलब हमारा जो पड़ोसी देश है ना, जिसे पहले बर्मा कहते थे, तो म्यांमार से ट्राइबल कम्युनिटी इंडिया में आती है, ब्रह्मपुत्रा रिवर के यहां पे इस एरिया में आती है, ठीक। म्यांमार से कहां आ गई है? इंडिया में आ गए एक ट्राइबल कम्युनिटी। और जो ट्राइबल कम्युनिटी आई है ये कौन सी है? The Ahoms. ये ट्राइबल कम्युनिटी Ahoms की है, ठीक है। अब क्या होता है देखो, तो they created new state by suppressing the older political system of Bhuyans, ठीक है। बुयांस क्या है कि यहां के जो पहले लैंडलॉर्ड्स थे, मतलब इस एरिया में अगर हम बात करते हैं, इस एरिया में जो थर्टीन सेंचुरी में लैंडलॉर्ड्स रह रहे थे, जिन्हें बुयांस कहा जाता था, तो इन बुयांस को मारपीट के भगा दिया Ahoms ने। अहोम ट्राइब जो कहां से आए? म्यांमार से। इन्होंने इन्हें भगाया बुयांस को और अपने आप को स्टैब्लिश कर लिया, अपनी जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसे स्टैब्लिश कर लिया, ठीक है। अब धीरे धीरे फिर क्या होता है कि स्टैब्लिश किया है ना, अभी अभी एक्सपेंड नहीं किया है, तो अब वो एक्सपेंशन करेंगे। किसके अंडर में एक्सपेंशन होगा? ये इंसान के अंडर में। कौन है ये? तो ये सुकाफा जो है, ठीक है, Sukaphaa was the founding father of Ahom kingdom. Ahom kingdom इन्होंने ही स्टैब्लिश करी है। अब सुकाफा के बाद में फिर क्या होता है? एक्सपेंशन होता है। तो Ahoms annexed the kingdom of Chutias in 1523, ठीक है। तो अब देखो ये यहां पे और भी जो दूसरे Tribes रह रहे हैं, तो जैसे आप देखोगे ये नॉर्थ ईस्ट में ही अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड वाला जो पार्ट है, तो यहां पे कौन रह रहा है, ठीक है, यहां पे चुटिया Tribes है, तो ये चुटिया ट्राइब को हराया, ठीक है, एनेक्स किया किसने? अहोम किंगडम ने। फिर क्या होता है, they also annexed Koch Hajo, ठीक है, कोच बिहार ये वाला जो एरिया है पूरा, ये यहाँ पे तो कोच रहते थे, कोच ट्राइब रहते थे, कोच हाजो ट्राइब, इन्हें भी इन्होंने हराया। तो अहोम ने अपना एम्पायर एक्सपेंड कर लिया नॉर्थ ईस्ट में। असम, गंगा, ये जो ब्रह्मपुत्रा है, तो ब्रह्मपुत्रा वाले ये जो रिवर है ना यहाँ पे ब्रह्मपुत्र रिवर, ये वाले एरिया में इन्होंने अपना पूरा एम्पायर एक्सपेंड कर लिया। किसने? Ahoms ने, वहां के लोकल Tribes को हराकर। फिर क्या होता है, they built a large state and for this they used firearms as early as 1530s। अब देखो और समझो, इंपॉर्टेंट चीज है, ऐसे History पढ़ोगे तब मजा आएगा कनेक्ट करते हुए। देखो क्या हो रहा है, यहां पे मैंने आपको क्या बता दिया कि जो पुराने लैंडलॉर्ड्स थे उनको हरा के उन्होंने कब्जा कर लिया, म्यांमार से आए उठ के यहां से, ठीक है। यहां पे अब उन्होंने अपने एम्पायर को स्टैब्लिश कर लिया, लेकिन यहां के जो प्री एग्जिस्टिंग रूलर्स थे या फिर जो प्री एग्जिस्टिंग डायनेस्टीज थी उन्हें भी इन्होंने हरा दिया। तो चुटियास को, कोच हाजो, इन लोगों को हरा के धीरे धीरे उन्होंने अपने आप को स्टैब्लिश कर लिया है। थर्टीन सेंचुरी के आए हुए हैं, फिर सिक्सटीन सेंचुरी तक जड़े जमा लिए और फिर क्या कर लिया उन्होंने अपने एम्पायर को एक्सपैंड करने के लिए they started using fire arms, ठीक है, बम, गोले, बारूद, हथियार, इन चीजों का इस्तेमाल करने लगे हैं। कब और कितनी जल्दी? एज अर्ली एज फिफ्टीन थर्टीज। मतलब आप अगर रिलेट करोगे तो हमारे यहां पहली बार तोपे कौन लाया था? हमारे यहां तोपे जैसे आई तो वो तोपे बाबर लेके आया था 1526 में, और तभी इन्होंने भी अपने यहां तोपे बुलवा ली थी कि आने दो बाबर को जरा इधर, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि ये जो है तो ये सिर्फ ट्राइब की तरह मत देखना इन्हें, पोटेंशियल ये थी कि आगे मैं बताऊंगा कि मुगल एम्पायर की नाक में दम करके रखा था अहोम्स ने। Ahoms एक ऐसे ट्राइबल कम्युनिटी थी जो कभी मुगल एम्पायर से पूरी तरह से हारी नहीं है। और आप ये भी देखो तो कब से कब तक रूल किया पता है इन्होंने? मुगल एम्पायर से भी ज्यादा रूल किया है। दिल्ली सल्तनत, समझो जरा, दिल्ली सल्तनत जब आई तब यह भी स्टैब्लिश हो गए थे Ahoms, और दिल्ली सल्तनत आके चली गई, मुगल एम्पायर आ गया, मुगल एम्पायर आके चले गया, मतलब नाइनटीन सेंचुरी तक। मुगल एम्पायर 1857 में क्या है, फॉर्मली खत्म कर दिया था, ठीक है। 1857 में फॉर्मली मुगल एम्पायर को क्या कर दिया, डिसमेंटल कर दिया ब्रिटिश ने। और अल्टीमेटली अहोम भी कब खत्म होते हैं, दिल्ली सल्तनत के साथ स्टैब्लिश हुए, 600 साल तक रूल करते रहे और ब्रिटिश ही अल्टीमेटली इन्हें हराते हैं, ठीक है, ब्रिटिश टाइम पीरियड में हारते हैं Ahoms. तो उस तरह से एक लंबे टाइम पीरियड तक ट्राइबल कम्युनिटी ने 600 साल लगभग लगभग रूल किया, जो दिल्ली सल्तनत और मुगल एम्पायर से भी ज्यादा था, ठीक है। तो अब देख लो आप, ये रहा कि इन्होंने एक्सपेंशन उतना नहीं कर पाए, उस स्केल पे नहीं कर पाए, but yes they were a capable, a competent tribal authorities, ठीक है। ट्राइबल कम्युनिटी एक ऐसी थी जिन्होंने मुगल एम्पायर को टक्कर दी थी, औरंगजेब, शाहजहां, इनकी नाक में दम कर दिया था, ठीक है। तो ये ध्यान रहेगा आपको, उन्होंने एक्सपेंड कर लिया, एस्टेब्लिशमेंट देख लिया हमने, ठीक, सुकापा ने एस्टेब्लिश किया वो भी दिखा दिया मैंने आपको। अब देखो क्या होता है, तो हाउएवर अब Ahoms इतने आपको पावरफुल दिख रहे हैं, लेकिन हाउएवर क्या है, however the Ahoms faced many invasions from the south west. Continuously क्या होता था तो उनको इन्वेजन फेस करना पड़ता था, मुगल एम्पायर, दिल्ली सुल्तान जो थे तो लड़ते रहते थे, और ये लोग भी बोलते थे आ जाओ, ठीक है, लड़ लेंगे। तो उस तरह से कंटिन्यूस एक्सपेंशन और इन्वेजन वो देखने को मिल रहा था उन्हें, ठीक है। तो अब क्या होता है कि इन sixteen in sixteen sixty two, sixteen sixty two the Mughal, Mughals under Mir Jumla, ये मीर जुमला कौन है? अब देखो जरा ऐसे इंटररिलेट करवाऊंगा ना तब मजा आएगा, तब तुम्हें रिलेट करने में भी आएगा। अगर आपको ध्यान हो तो हमने जब टाउन्स के बारे में पढ़ा था तो टाउन्स में मैंने आपको मसूलीपट्टनम पढ़ाया था, बोलो हाँ, ठीक है। मसूलीपट्टनम में आपको अगर ध्यान हो तो मुगल्स ने इंटरफेरेंस के लिए डच और ब्रिटिश को लड़वाने के लिए अपने एक मर्चेंट को पहुंचा दिया था। कौन था वो मर्चेंट? मीर जुमला था। तो वही मीर जुमला, ठीक है, मीर जुमला शाहजहां के टाइम पे किसके पास था? शाहजहां के टाइम पे अगर मीर जुमला को देखोगे आप तो वो किसके अंडर में था? मतलब डेक्कन वाली रिस्पॉन्सिबिलिटी देके रखी थी। फिर बाद में क्या होता, औरंगजेब कब्जा कर लेता गोलकोंडा पे, रिलेट करो बस, ठीक है। गोलकोंडा वाला जो पार्ट था, गोल, गोलकोंडा वाले पार्ट पर औरंगजेब कब्जा करेगा, तो औरंगजेब के कब्जा करने से पहले मीर जुमला जो था तो वहां की पॉलिटिक्स को इन्फ्लुएंस कर रहा था, फिर इसका ट्रांसफर कर दिया, इसको ऊपर पहुंचा दिया, ठीक है, औरंगजेब ने ऊपर पहुंचाया और फिर इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है मीर जुमला टू जो है ये, तो मीर जुमला टू को ही रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि जाओ अब तुम Ahoms के ऊपर अटैक करो, ठीक है। तो क्या होता है इन 1662, और इसके पहले भी अटैक हो चुका था Ahoms पे, जिसमें Ahoms पूरी तरह से नहीं हारे थे, उल्टा ऐसा कह सकते हैं कि मुगल्स अनसक्सेसफुल रहे। तो 1662 का जो अटैक होता है by Mughals under the leadership of Mir Jumla, attacked on the Ahoms kingdom, ठीक है, despite their brave defence the Ahoms were defeated, ठीक है। तो अब देखो यहां पे क्या है, Ahoms का एक पार्ट डिफीट हुआ था, पूरी तरह से नहीं, अहोम किंगडम डिसमेंटल नहीं हुई थी, ठीक, but Mughals control could not last long. ये जो 1662 की लड़ाई में हारे थे और हारने के बाद में वापस से रिकैप्चर कर लिया था Ahoms ने, तो Ahoms पूरी तरह से नहीं हारे थे, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। ये हो गया। फिर क्या देखो, स्ट्रक्चर ऑफ अहोम स्टेट। तो अब अहोम स्टेट कैसे चलाते थे वो, अब जब आप कह रहे हैं कि 600 सालों तक रूल किया है, एक बड़ा एम्पायर था नो डाउट, इन्होंने रूल कैसे किया होगा, ठीक है, what was their policy, किस तरह से रूल किया होगा। तो अगर हम बात करते हैं उनके स्ट्रक्चर की, the Ahom state dependent upon forced labour. Forced labour क्या होता है, मतलब आप किसी को जबरन काम करवा रहे हो, हाँ जबरन काम करवाया जाता है। मतलब देखो यहाँ पे क्या है, आप ट्राइबल सोसाइटी ऐसी थी कि उनके यहाँ पेक सिस्टम था। पेक सिस्टम क्या होता है, तो पेक सिस्टम में a census on the population was taken, वो सेंसस करते थे। सोच लो उस समय पे सेंसस होना कि हमारे कितनी जनसंख्या है, उन्होंने देख लिया कि इस गांव में इस क्लैन में इतनी इतनी जनसंख्या है, जनसंख्या है। क्लैन समझते हो ना क्या है, मतलब उनका जो कबीला है। तो वो क्या करते थे कि हर गांव में, हर हर एरिया में क्या करते थे, हर एरिया में गिनती करवाते थे कितने लोग हैं, सेंसस मतलब गिनती करना कितने लोग हैं। फिर क्या है, each village had to send a number of paik by rotation. और फिर क्या होता है कि उस विलेज की पॉपुलेशन के हिसाब से एक ग्रुप बना देते थे, एक पेक बना देते थे, ठीक है। अब जो एक पेक बनता था तो उस पेक के में जैसे मान लो दस लोग हैं, तो उन दस लोगों को उनको क्या करना पड़ेगा, सर्विस के लिए पहुंचाना पड़ेगा, लेबर, फोर्स लेबर की तरह काम के लिए पहुंचाना पड़ेगा। मतलब ऐसा कोई मार मार के काम नहीं करवाते थे, मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, कंपलसरी है कि गवर्नमेंट के अंडर में, गवर्नमेंट कौन है, मतलब राजा, तो राजा का जो भी डेवलपमेंटल वर्क चल रहा है, जैसे क्या है कि कहीं पे ब्रिज बनवा रहे हैं अगर अहोम किंगडम में, कहीं पे रोड बन रही है, तो उसमें काम भी कौन करेंगे, किंगडम के ही लोग करेंगे। ये सिस्टम रहता था, पेक सिस्टम रहता था, ठीक है। पेक सिस्टम समझ में आ गया। तो अब क्या है, the movement of people from dense populated areas to the less populated areas. ये अपने किंगडम को क्या है कि सारे रिसोर्सेज सही तरह से चलते रहे, रिसोर्सेज की कमी ना हो, कहीं कहीं पे ज्यादा पॉपुलेशन ना हो जाए, कहीं पे कम ना हो जाए। तो एक चीज ये भी होती थी अहोम किंगडम में, क्या होती थी कि सर्वे जब होता था देखा जाता है कि यहां पे पॉपुलेशन ज्यादा है, यहां से लोगों को क्या कर दो, जहां कम पॉपुलेशन है वहां पहुंचा दो, तो पॉपुलेशन को इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड रखते थे ये। फिर क्या है, यहां पे एक सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन देखने को मिलता है। सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन मतलब क्या है कि जो पूरी अहोम किंगडम है, तो पूरी अहोम किंगडम को जो राजा है, ठीक है, जो अहोम किंग्स है, वो संभाल के रखते थे सारी जगह पे, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि अहोम स्टेट का अगर आप सिस्टम समझोगे तो वहां पे एक सिस्टम था, सेंसस होते थे, उस हिसाब से क्या है हर गांव को पेक सप्लाई करना पड़ता था, मतलब लेबर सप्लाई करना पड़ते थे। फिर क्या है कि जहां पॉपुलेशन ज्यादा होती थी वहां से कम पॉपुलेशन वाले एरिया में लोगों को पहुंचाया जाता था, एक सेंट्रलाइज सिस्टम था यहाँ पे, ठीक है। ये सारा सब कुछ हो गया। Almost all adult almost all adult male served in army during war. Israel बना दिया इन्होंने, क्या कि इजराइल में भी पता क्या होता है कि आप मेल फीमेल सबको ट्रेनिंग दी जाती है लड़ाई के लिए, उनको तैयार रखा जाता है कि अगर मौका आए तो कूद जाना मैदान में, ठीक है। तो उसी तरह से क्या है, almost all adult males served in the army during war. तो जब लड़ाई होती है, अगर लड़ाई लड़ते हैं ये अहोम जैसे मुगल से लड़ाई लड़ रहे हैं, तो जब लड़ाइयां होती थी तो सभी अडल्ट्स को आर्मी में सर्व करना पड़ता था। एक चीज और देख लो, ये एक ऐसी ट्राइबल कम्युनिटी है, मतलब आपको ऐसे पत्ते वत्ते लगा के घूमते हुए नहीं दिखेंगे ये लोग, ठीक है। इन लोगों का देखो आप कॉस्ट्यूम वगैरह देखो तो बढ़िया, थोड़ा सा सोफिस्टिकेटेड। तो यहाँ पे क्या है, एक ऐसी ट्राइबल कम्युनिटी देखने को मिल रही है आपको कि जिनका कल्चर या फिर कह सकते हो कि जिनका standard of living relatively high था, गन पावर यूज कर रहे हैं यार वो, ठीक है। तो उस तरह से आप उन्हें प्रिमिटिव नहीं बोल सकते हो, पीछे वाला नहीं बोल सकते हो, ठीक। ये हो गया। अब देखो क्या है, तो जब लड़ाई चल रही तब तो लड़ेंगे, बाकी टाइम क्या करेंगे, तो लेबर की तरह काम करते थे देश के लोग, मतलब उनकी किंगडम के लोग। तो at other times they were engaged in building dams, irrigation system and other public work. तो यहां पर जैसे क्या होता था, राइस कल्टीवेशन होता था, तो कॉमनली क्या है, राइस कल्टीवेशन किया जाता था, फिर अनाज बांट दिया करते थे। तो उस तरह से जो बाकी लोग हैं, तो अडल्ट्स जब लड़ाई नहीं चल रही होगी तो उस टाइम पे क्या करेंगे, राइस कल्टीवेशन पे, इरिगेशन हो रहा है, इरिगेशन का काम चल रहा है, पब्लिक वर्क चल रहा है, रोड वोड बन रहे हैं, ब्रिज बन रहे हैं, उसमें काम करते थे ये लोग, ठीक है। आगे क्या है, तो Ahom society was divided into clans और खेल्स, ठीक है। क्लैंस और खेल्स क्या है ये बताता हूं मैं। तो इनिशियली अगर स्टार्टिंग से बात की जाए तो उनकी सोसाइटी में सात क्लैन थी, अहोम किंगडम में सात क्लैन हुआ करती थी, ठीक है। फिर बाद में और बढ़ जाती है क्लैन। तो क्लैन क्या होती है, जैसे पूरा किंगडम है तो पूरा किंगडम हमने गोंड में भी देखा ना कि इन्होंने गोंड में जैसे अलग अलग हर क्लैन को एक क्या कहा गया, घर कहा गया था, घर। तो फिर ग्रह का टंगा पूरा था और एक एक घर अलग अलग बना दिया था। तो वैसे ही अहोम किंगडम में जो क्लैन थी तो वो अहोम किंगडम की क्लैन को क्या कहा जाता था, खेल्स कहा जाता था। ध्यान रखना है, घर is for Gond kingdoms, Gond clans, और खेल is for Ahom clans, ठीक है, ये ध्यान रखना है। A khel often controlled several villages, तो मतलब ये पूरी अहोम किंगडम है तो कुछ विलेजेस की एक खेल बन गई, दूसरी खेल बन गई, तीसरी खेल बन गई, चौथी खेल बन गई। तो इनिशियली सात थी, बाद में बढ़ा के और नंबर्स बढ़ा दिए गए थे खेल के, ठीक है, मतलब क्लैंस के, उनके ग्रुप्स के, कबीलों के, ऐसे समझ लो। अब क्या है, the peasant, the peasant was given land by his village community. अब क्या है, मैं किसान हूं, अहोम किंगडम में हूं अगर मैं, तो मुझे मेरी कम्युनिटी, मतलब मेरी विलेज कम्युनिटी, मुझे मेरे गांव वाले क्या दे देंगे, गांव के जो हेडमैन है वो एक जमीन दे देंगे, बोल देंगे लाओ ये जमीन है, इस पे खेती करो चुपचाप। तो उस तरह से क्या है, the peasant was given land by his village community Even, even the king could not take it away without the committee's consent, ठीक है। और क्या है कि एक बार जमीन मुझे मिल गई तो वो जमीन पे मैं खेती करूंगा, ठीक है, बैल दौड़ाऊंगा, खुद दौड़ूंगा, कुछ भी करूं, राजा खुद भी मुझसे वो जमीन नहीं ले सकता है। कब तक? विदाउट दी कम्युनिटीज कंसेंट। तो मतलब जो विलेज कम्युनिटी बनी है ना, मतलब एडमिनिस्ट्रेशन समझो इससे आप कि एडमिनिस्ट्रेशन इतना इफेक्टिव था कि ग्राउंड लेवल पे एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है, विलेज कम्युनिटी ने किसी एक पीजेंट को लैंड दिए तो वो वापस भी कौन लेगा, विलेज कम्युनिटी की परमिशन के बिना राजा भी नहीं ले सकता है। तो इस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा था, ठीक है। अब यहां पे एक चीज हमें यह देखने को मिलती क्या कि यहां पे आर्टिशियंस की शॉर्टेज थी। बुक में जैसे लिखा है, एनसीईआरटी क्या बताती है आपको कि यहां पे अहोम किंगडम में आर्टिशियंस नहीं थे उतने अच्छे, तो आर्टिशियंस नहीं थे तो फिर काम कैसे चलता था भाई? तो दूसरे एम्पायर से क्या किया जाता था, आर्टिशियंस को बुलाया जाता था, दूसरे किंगडम से आर्टिशियंस आते थे। तो मान लो महल वगैरह बनाना है कुछ, तो आर्टिस्ट का जो काम होता है, तो ये लोग they were not good artist, ठीक है। तो आर्टिशियंस की कमी थी अहोम किंगडम में, ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। आगे अगर कल्चर एंड रिलीजन की बात की जाए, ठीक है, ये क्या है, ये लास्ट टॉपिक अगर इसका देखें हम, तो अहोम किंगडम में अगर हम कल्चर और रिलीजन की बात करते हो तो वहां पे क्या है, Ahoms worship their own tribal gods, उनके अपने ट्राइबल गॉड्स होते हैं। अब अगर रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें ना, तो हिस्टोरियंस लिखते हैं कि बुद्धिज्म से इन्फ्लुएंस थे, उनका अपना ट्राइबल कल्चर था। बुद्धिज्म से इन्फ्लुएंस क्यों थे, म्यांमार वगैरह उस तरफ से आए थे, फिर, अ, बु-, अ, तो एक कारण वो भी रहा। और बुद्धिज्म से इन्फ्लुएंस होने के साथ साथ में अपने खुद के ट्राइबल गॉड्स को मानते थे, नेचर वर्शिपर्स थे ये, ठीक है। एक तो ये चीज हो गई है। फिर क्या होता है, हाउएवर बाय सेवनटीन सेंचुरी, तो इनिशियली ये क्या है, ट्राइबल गॉड्स को मान रहे थे, लेकिन सेवनटीन सेंचुरी आते आते क्या होता है, ठीक है, they, they were influenced by the Brahmans, ठीक है, तो इन्फ्लुएंस ऑफ ब्राह्मण्स इंक्रीज्ड। तो अब अहोम किंगडम में ब्राह्मण्स का आना जाना बढ़ने लगा, ब्राह्मण्स बिलोंग टू हिंदुइज्म। तो अब क्या होगा, हिंदुइज्म इन्फ्लुएंस करेगा किसको, हिंदुइज्म इन्फ्लुएंस करेगा अहोम्स को। तो temples and Brahmans were granted land by the king. अब राजा आ रहे हैं, राजा इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, तो राजाओं को क्या मिलने लगा, ग्रांट, अ, मतलब ब्राह्मण्स आ रहे हैं, सॉरी, ठीक है, ब्राह्मण्स आ रहे हैं तो ब्राह्मण्स को राजा के द्वारा ग्रांट मिलने लगे, ठीक है। अ, मतलब एक तरह से कहता है कि उनके सामने क्या करने लगे कि उपहार देने लगे राजा, किसको, ब्राह्मण्स को, ब्राह्मण्स को टेम्पल्स को जमीन मिलने लगी। तो धीरे धीरे इनका कल्चर क्या है, मतलब हिंदुइज्म जो है तो पेनिट्रेट कर रहा था अहोम किंगडम के बीच में। फिर क्या होता है, in the region of, in the reign of Shiv Singh, Shiv Singh राजा रहे अहोम किंगडम के 1714 से 1744। तो शिव सिंह के अंडर में क्या होता है, Hinduism became the predominant religion of Ahoms. तो अब अहोम किंगडम में हिंदुइज्म जो है वो क्या होने लगा, हिंदुइज्म, अ, फ्लरिश होने लगा, हिंदुइज्म बढ़ने लगा, यहाँ पे हिंदुइज्म बढ़ने लगा। अब क्या होता है, but the Ahom kings did not completely give up the traditional beliefs after adopting Hinduism. Hinduism बढ़ रहा था, लेकिन ये नहीं कह सकते कि अहोम्स ने दूसरा अपना जो ट्राइबल कल्चर था उसे पूरी तरह से खत्म कर दिया, ठीक है। तो उनकी जो ट्रेडिशनल, अ, प्रैक्टिसेस थी, जो उनके ट्रेडिशनल बिलीफ्स थे, वो भी साथ ही साथ और हिंदुइज्म भी साथ ही साथ चल रहा है। अब एक ऑब्जर्वेशन सुनो मेरी यहां पे, Tribals का जो ओरिजिनल कल्चर था वो ओरिजिनल कल्चर इतने सारे रिलीजन्स के साथ में मिक्स हुआ है कि आज आप देखते हो वो अपने आप में एक क्या हो गया, एक नई चीज बन के आ गई। जैसे फॉर एग्जांपल आप क्या करते हो कि बहुत सारे, जैसे अब आपके पास में क्या है, किसी के पास में कह लो आलू भुजिया है, किसी के पास में क्या है टेस्टी है, किसी के पास में नाकोड़ा नमकीन है, तो बहुत सारी चीजें आप सबको मिला दोगे, सबको मिला दोगे तो क्या होगा, एक अलग ही मिक्सचर आपके पास बन के तैयार हो जाएगा, हो जाएगा। वही चीज यहाँ पे भी हुई थी। क्या हुआ था यहाँ पे कि आ, मतलब Tribes के साथ हुआ था, मैं इन जनरल Tribes की बात कर रहा हूं कि Tribes जो थे, तो Tribes ने क्या देखा, इस्लाम को भी देखा, हिंदुइज्म को भी देखा, बुद्धिज्म को देखा, जैनिज्म को देखा। आप Tribes तो बहुत पुराने हैं ना। फिर क्या होता है, क्रिश्चियंस जैसे आते हैं, ब्रिटिशर्स, क्रिश्चियनिटी को भी देखा, तो उनका रिलीजन इतना क्रिस क्रॉस क्रिस क्रॉस हुआ है कि आज आप ट्राइबल कम्युनिटीज को देखोगे तो आपको सभी तरह के रिलीजन देखने को मिल जाएंगे, हर रिलीजन का एक ना एक फैक्टर देखने को मिल जाएगा ट्राइबल्स के रिलीजन में, ठीक है। तो यहाँ पे इसी के साथ हमारा मतलब ये उनका रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू भी कंप्लीट होता है। अगर अहोम सोसाइटी की बात करें अगर, तो अहोम सोसाइटी में क्या है, poets and scholars were given land grants. तो पोएट्स, पोएट्स वगैरह जो होते हैं, ठीक है, जो कविताएं लिखते हैं, तो पोएट्स एंड स्कॉलर्स जो पढ़ते हैं कुछ किसी चीज पर रिसर्च करते हैं, तो they were given land grants, मतलब आर्ट और स्किल्स की, नॉलेज की वैल्यू की जाती थी यहाँ पे, ठीक है। फिर क्या है, theatre was encourage, theatre was encourage, acting, ठीक है, बॉलीवुड था यहाँ पे, तो उस तरह से क्या है, थिएटर वाज एंकरेज्ड। बॉलीवुड के साथ कंपेयर करना गलत है, क्यों, बॉलीवुड का स्तर नीचे होगा। यहां पे आप देखोगे तो क्या है, मतलब एक तरह से एक्टिंग वगैरह को प्रमोट किया जा रहा है उस टाइम पीरियड में ट्राइबल कम्युनिटी में। अब आप बोल ही नहीं सकते हो कि ट्राइबल धनुष बाण लेके पीछे पीछे दौड़ेंगे, मतलब आप देख रहे हो लेवल ऑफ डेवलपमेंट क्या है, ठीक है। फिर क्या है, important works of Sanskrit were translated into the local languages, ठीक है। क्या होता है कि संस्कृत का अगर कोई इंपॉर्टेंट वर्क, वर्क है, मान लो कोई बहुत अच्छा ग्रंथ संस्कृत का लिखा हुआ है, तो उन्हें क्या करना स्टार्ट कर दिया इन लोगों ने, लोकल लैंग्वेजेस में कन्वर्ट करना, ट्रांसलेट करना। लोकल लैंग्वेजेस मतलब जो अहोम लैंग्वेजेस हैं, फिर आसामीज है, जैसे आसाम वाला एरिया तो आसामीज लैंग्वेज में कन्वर्ट करना स्टार्ट कर दिया था। अब यहाँ पे बुरंजीज के बारे में बताया है, तो बुरंजीज क्या है, तो बुरंजीज वेर, बुरंजीज मतलब एक तरह से हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है। किसका हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है बुरंजीज पता है? तो बुरंजीज हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है आ, आ, पूरी अहोम किंगडम का। मतलब अहोम किंगडम जो स्टार्टिंग में सुकप्पा ने स्टैब्लिश करी तो वहां से उन्होंने लिखवाना चालू किया था, मैन्युस्क्रिप्ट टाइप से उनकी। तो वो मैन्युस्क्रिप्ट में वो लिखते गए लिखते गए कि क्या क्या हुआ किंगडम में, कैसे चल रही है, और उससे ही हमें पता चलता है। तो पहले अहोम लैंग्वेज में लिखी गई थी, ठीक है, तो was written first in Ahom language and then in Assamese, और फिर आसामीज लैंग्वेज में लिखी गई है। तो ये अहोम किंगडम का पूरा का पूरा कच्चा चिट्ठा है, रिकॉर्ड था जो मैंने आपके सामने प्रस्तुत कर दिया है। I hope आपको सारी चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. इसी के साथ हमारा वाला टॉपिक कंप्लीट होता है, सारे मेजर टॉपिक्स कंप्लीट कर दिए हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में कंक्लूजन पढ़ेंगे। अब एक बात मेरी और सुन लो, क्या कि Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक इसी तरह से आपको सारे वीडियो लेक्चर्स मिल जाएंगे। कुछ कंप्लीट हो गए, कुछ चल रहे हैं, कुछ आने वाले हैं। बाकी आपकी पूरी पढ़ाई आप निश्चिंत रहिए Magnet Brains पे हो जाएगी।
आ, मतलब सारी क्लासेस, सारे चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ इसी तरह से वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available है। आपको घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी magnet brains के बारे में बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.